नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Nifty and bank Nifty option chain के बारे में। उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर नई सीरीज़ स्टार्ट हो रही है इसमें कैसा डाटा बना हुआ है और मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ होगी क्योंकि इस सीरीज़ में मल्टीपल डाटा आने वाले हैं। आपको आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी आती हुई दिखाई देगी, उसके बाद आपको गुजरात इलेक्शन का आउटकम भी आते हुए दिखाई देंगे। तो थोड़ी सी वॉलेटाइल हो सकती है ये सीरीज़, तो इसमें आपको थोड़ा सा अलर्ट रह के काम काज करना है। कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए जिसके ब्रेक होने पे एक शार्प सेलिंग या फिर शार्प बाइंग आ सकती है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और यहाँ पे हम समझेंगे कि निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा कैसा बना हुआ है और साथ ही साथ हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कल से जो नई सीरीज़ स्टार्ट हो रही है उसमें कैसा डाटा बना है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ है, क्योंकि इस सीरीज़ के अंदर दो इवेंट मोस्ट प्रोबेबली आने वाले हैं। एक तो है आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी जो अराउंड आपको चार या पाँच तारीख के आसपास आएगी और फिर आपको जो गुजरात इलेक्शन है उसके भी आउटकम आपको आता हुआ दिखाई देगा इसी सीरीज़ में। तो थोड़ा सा ये सीरीज़ वॉलेटाइल हो सकती है, तो आपको थोड़ा सा अलर्ट रह के काम करना है। ज़्यादा एग्रेसिवली पोजीशन नहीं बनानी है, खासकर लॉन्ग साइड पे तो बिल्कुल नहीं बनानी है। शॉर्ट साइड पे बना सकते हो तो बना लेना क्योंकि प्रीमियम बहुत कम है। लॉन्ग साइड पे ऑलरेडी मार्केट चल चुका है, कहीं से भी कोई भी एक बैड न्यूज़ मार्केट को दो तीन सौ पॉइंट नीचे ला सकती है। तो थोड़ा सा आपको अलर्ट रह के काम करना है। मैं ये नहीं बोल रहा यहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, डेफिनेटली जा सकता है, बट काफ़ी तेज़ी से ऊपर आया है तो यहाँ से एक करेक्शन बनता है। अब वो करेक्शन एग्जैक्टली अठारह हज़ार नौ सौ से आएगा या उन्नीस हज़ार से आएगा या फिर उन्नीस हज़ार सौ से आएगा, ये किसी को नहीं पता। बट जब इवेंट है तो थोड़ा सा आपको क्या करना है, अलर्ट रहना है, क्योंकि इवेंट में अगर कुछ भी नेगेटिव हुआ तो फिर मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे आएगा, दो तीन सौ चार सौ पॉइंट कब चले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो थोड़ा सा उसके लिए आप पहले से ही प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। तो आज एक्सपायरी थी, एक्सपायरी हो गई है अठारह हज़ार आठ सौ के करीब की एक्सपायरी आई है यहाँ पे, जैसा कि एक्सपेक्टेशंस था। मॉर्निंग में मार्केट एट इलेवन के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली कुछ पॉइंट बताए थे कि मार्केट गैप अप खुला है, गैप अप खुलने के बाद मार्केट थोड़ा सा गैप फिलिंग के लिए नीचे आ सकता है और एक ही इंस्टेंट था जिसमें एक बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला। एक मॉर्निंग का इंस्टेंट था जिसमें कि मार्केट खुला, नीचे आया, अठारह आठ सौ की पुट डबल हुई, वहाँ पे प्रॉफिट बुक किया। दोबारा जब ये अपने रेजिस्टेंस के पास गया, ये आप देख सकते हो, ये इसका एक रेजिस्टेंस पॉइंट था यहाँ तो पे अठारह हज़ार आठ सौ पचास, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट था। जब ये दोबारा इसके पास गया तो एक ये शार्प फॉल आया, इस टाइम अठारह आठ सौ की जो पुट थी वो अराउंड छः रुपये सात रुपये की चल रही थी, जिसका हाई ऑलमोस्ट बना thirty five to forty rupees का। तो वहाँ पे एक इंस्टेंटली एक अच्छा मूव मिला, जिसकी वजह से लक बाई चांस मैं बोल रहा हूँ उसको, लक बाई चांस मेरे को एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल गया था। वो लक बाई चांस मैं बता रहा हूँ क्यों मिल गया बड़ा प्रॉफिट, कि जब वो गिरना स्टार्ट हुआ तो मैंने ये इंस्टेंट पे अराउंड आठ नौ रुपये पे मैंने ख़रीदना स्टार्ट कर दिया था। बट अगली ही कैंडल इसने बिल्कुल इतनी बड़ी बनाई कि वो मैक्सिमम मैंने मार्केट ऑर्डर पे एग्जीक्यूट किया, वो सीधा हायर प्राइस पे यानी थर्टी सेवन के आसपास कटी थी। तो ये लक बाई चांस है, मतलब कभी कभार ऐसा हो जाता है। बट उसके बाद ये फॉलोअप में दोबारा से, क्योंकि फिर वो उसका प्राइस पंद्रह रुपये आ गया था, मैंने दोबारा ख़रीद ली। फॉलोअप में फिर वो दोबारा डे लो की तरफ चली गई, तो दोबारा से वहाँ पे बारह तेरह पॉइंट मिल गए थे। तो एक अच्छा प्रॉफिट इस साइड पे मिल गया था। जो एवरेज quanity मैं ट्रेड करता हूँ उसका टेन टू ट्वेंटी परसेंट ही मैं ट्रेड कर रहा हूँ, तो ठीक ठाक सा प्रॉफिट मिल गया आज के दिन में। काफ़ी दिन बाद ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। तो यहाँ पे आज का दिन ठीक ठाक रहा है और आज मैं थोड़ा फ्री भी था तो थोड़ा सा एक्टिवली ट्रेड भी कर रहा था। अब यहाँ पे हम समझ रहे हैं कि एक्चुअल में अब क्या हो सकता है। सेम चीज़ बैंक निफ्टी था, बैंक निफ्टी में तो मैंने एक ही क्लियर पॉइंट बताया था कि फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड पे नज़र रखो, अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर ये दोबारा इसी चैनल के अंदर आ जाएगा, तो आपको सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का मूवमेंट वन वे मिलेगा। तो जैसे ही तीन सौ इसने ब्रेक किया, लो आपका कितना बना, आपका फोर्टी थ्री, आपका forty three one zero four का, यानी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास आपको ईजिली मिल गए होंगे यहाँ पे, जिसमें कि जो फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड की पुट थी अराउंड चालीस पैंतालीस रुपये की चल रही थी, इसका वन सेवेंटी रुपीज़ का हाई बना था। सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री की रेंज पे मैंने बाय कर पाया था और डेढ़ सौ पे काटी थी, तो ऑलमोस्ट डबल पे कट गई थी वो। तो इसमें भी एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिला। यही एक मोमेंट था। अब थोड़ा सा मार्केट ऊपर की साइड पे वॉलेटाइल हो रहा है, ठीक है। दोबारा जब ये ऊपर गया था, मैंने दोबारा उसको बाय कर लिया था अराउंड सत्ताईस रुपये पे, तो दोबारा वो उसने सत्तर पचहत्तर पे मेरे को एग्जिट दे दिया था। तो थोड़ा सा मेरा व्यू नेगेटिव ही था बिकॉज गैप अप खुला था। गैप अप खुलने के बाद फर्दर ऊपर जाएगा, इसके चांसेस थोड़े से कम होते हैं, ठीक है। अब कल क्या हो सकता है उसको हम समझते हैं। तो कल के लिए हमारे पास क्या व्यू होना चाहिए उसको हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं। तो देखो बैंक निफ्टी स्टिल अपने चैनल के अंदर आके क्लोज हुआ, तो जाहिर सी बात है आपको कोई क्लियर कट व्यू नहीं मिलेगा। बट एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब भी ये फोर्टी टू एट हंड्रेड को ब्रेक करता है तो आपको थोड़ा सा एग्रेसिव प्लान करना चाहिए, क्योंकि फिर मार्केट कहीं ना कहीं हज़ार से पंद्रह सौ पॉइंट गिर सकता है। तो ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। इंडिकेशन आपको कब मिलेगा, इंडिकेशन मैं आपको बता देता हूँ कि देखो अभी तक क्या हुआ है, अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे बैंक निफ्टी ने दो बार फोर्टी थ्री थाउजेंड को ब्रेक करने का अटैम्प्ट कर चुका है, ठीक है। एक बार आपको यहाँ पे क्लोजिंग आई थी, ठीक है, ये समझ में आया, यहाँ पे क्लोजिंग आई और कल के दिन भी ये फोर्टी थ्री थाउजेंड के नीचे ट्रेड करके आया और फिर क्लोजिंग ऊपर आई है। तो अब की बार अगर फोर्टी थ्री थाउजेंड ब्रेक करता है तो चांसेस वेरी हाई कि ये फ्लो में जा सकता है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड के नीचे अगर बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है तो आप प्लीज़ स्टॉप लॉस लगा के ज़रूर शॉर्ट करिएगा। अराउंड फोर्टी थ्री ज़ीरो फिफ्टी का आप लगा लीजिएगा या कि फोर्टी थ्री हंड्रेड का लगा लीजिएगा। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है ना। फोर्टी थ्री थाउजेंड हंड्रेड की वैल्यू का भी आप लगा सकते हो, तो इतना आप अंडरस्टैंड कर लीजिए। तो चलिए प्रॉपर एनालिसिस कर लेते हैं यहाँ पे कि कल का व्यू हमारे पास कैसा रह सकता है। देखो, सबसे पहले ऑप्शन चेन टाटा, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको इस पर्टिकुलर सीरीज़ में इवेंट है तो थोड़े से आईवीज़ भी बढ़ते हुए दिखाई देंगे, तो उसकी वजह से जो प्रीमियम है हो सकता है थोड़े से जंप करते हुए दिखाई दें, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो अठारह आठ सौ की कॉल एक सौ पैंतीस रुपये की चल रही है, अठारह आठ सौ की पुट करीब नाइन्टी फोर रुपीज़ की चल रही है। कॉल साइड पे करीब थर्टी नाइन लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट साइड पे करीब थर्टी एट लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अठारह नौ सौ की कॉल पे चौंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट साइड पे कितना है तेरह लाख का ओपन इंटरेस्ट। अठारह सात सौ की जो कॉल है वहाँ पे दस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है पच्चीस लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, अठारह सात सौ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। इसके नीचे जाएंगे तो वीकनेस का पहला साइन हमें दिखता दिखेगा, क्योंकि जाहिर सी बात है अभी तक मार्केट क्या है जिस राउंड फिगर को क्रॉस कर रहा है उस राउंड फिगर के नीचे नहीं जा रहा है, उसके नीचे क्लोज नहीं दे रहा है। तो अगर अठारह सात सौ के नीचे जाता है, क्लोज देता है, तो वहाँ पे हमें इंडिकेशन मिल जाएगा कि मार्केट सम प्रॉफिट बुकिंग के लिए और भी नीचे जा सकता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो आज के दिन में क्या हुआ, गैप अप ओपनिंग हुई, गैप अप ओपनिंग के साथ ही सेलिंग आना स्टार्ट हो गई, कह सकते हैं सम प्रॉफिट बुकिंग आना स्टार्ट हो गई। बायर्स ने ज़्यादा हिम्मत नहीं दिखाई ऊपर जाने की, बट सेलर्स ने ठीक ठाक सा मार्केट ऊपर से नीचे ले आए थे, क्योंकि हाई बना आपका अठारह आठ सौ छियासी का और लो बना था आपका अराउंड अठारह हज़ार सात सौ अस्सी के करीब का। अब आपके लिए यही एक इम्पॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है, हम सेल करेंगे, टारगेट होगा अठारह हज़ार सात सौ का, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। जब तक आज के इंटरडे रेजिस्टेंस जो था अठारह हज़ार आठ सौ आठ सौ छप्पन था, जब तक इस चैनल के बाहर नहीं निकलेगा, यानी इस चैनल के ऊपर नहीं निकलेगा, तब तक हम बाय नहीं करेंगे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया। इस लेवल के ऊपर निकलता है यानी अठारह हज़ार आठ सौ नब्बे के ऊपर निकलता है तो हम बाय करके काम करेंगे। टारगेट हमारे पास है उन्नीस हज़ार का। अगर इसको उन्नीस हज़ार जाना है तो डेफिनेटली, अ, कल का ट्रेडिंग सेशन या फिर मंडे के ट्रेडिंग सेशन में इसको उन्नीस हज़ार निकल जाना चाहिए, क्योंकि अब जैसे जैसे इवेंट आते जाएंगे मार्केट थोड़ा सा चॉपी होता जाएगा और फिर क्या होगा कि एक बैड न्यूज़ मार्केट को नीचे ला सकती है, तो थोड़ा सा उस चीज़ पे अलर्ट रहिएगा। तो आपके पास व्यू क्या होना चाहिए कि इस चैनल के बाहर जिधर निकले उस साइड आप ट्रेड कर सकते हो। साठ से सत्तर पॉइंट का आपका टारगेट होना चाहिए और स्टॉप लॉस जो होगा वो आपका अपोजिट साइड का होगा, यानी ऊपर निकलता है तो आपका स्टॉप लॉस होगा अठारह हज़ार सात सौ अस्सी का और नीचे निकलता है तो आपका स्टॉप लॉस होगा अठारह हज़ार आठ सौ छप्पन का, ठीक है। टारगेट मैंने आपको बता दिया अठारह हज़ार सात सौ का नीचे की साइड है, उन्नीस हज़ार ऊपर की साइड है, इसको आप फॉलोअप में डाल सकते हो। अगर सात सौ भी ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टारगेट आपके पास होगा वो होगा अठारह हज़ार छः सौ सोलह का, ठीक है। निफ्टी के लिए समझ में आ गया। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है निफ्टी, जैसे कि निफ्टी कंटिन्यूसली स्ट्रांग बना हुआ है, बट बैंक निफ्टी स्टिल अपने चैनल के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है, तो आपको इस पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि जब वीकनेस आएगी ना सबसे पहले इसमें आएगी, क्योंकि ये बहुत चला हुआ है, तो इसको ज़रूर आपको ध्यान में रखना है। क्योंकि मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा था कि ये आज ब्रेकआउट दे रहा है, बट नहीं दे पाया। एंड ऑफ द डे इसी चैनल के अंदर आके इसने क्लोजिंग दी है, तो आपको इसके लिए ध्यान रखना है। 43,000 के नीचे आप इसको एग्रेसिव सेल करो, स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा आप forty three, forty three, forty three zero eighty का आप स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा, यानी आज का जो लो है उसका स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा, आज का लो का स्टॉप लॉस ये, ये स्टॉप लॉस हो जाएगा, यानी forty three one zero five का आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। और नीचे थोड़ा टारगेट ना बड़ा प्लान करिएगा, क्योंकि मैं सिंपल सी चीज़ है कि जब भी ये गिरेगा, गिरेगा ज़रूर, ऐसा नहीं है नहीं गिरेगा, गिरेगा ज़रूर, बट जब भी गिरेगा ना तो जब भी सेलिंग आएगी बहुत एग्रेसिव और फास्ट सेलिंग आएगी, क्योंकि मार्केट बहुत टॉप पे है और अब आगे आने वाले दिन इसके लिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग के आ सकते हैं। तो 1000 से 1500 पॉइंट तो ये बहुत ईजिली जा सकता है। तो होगा क्या, जब भी ये ब्रेक करेगा, क्योंकि दो अटैम्प्ट तीन अटैम्प्ट ये ऑलरेडी कर चुका है 43,000 को ब्रेक करने के, तो हो सकता है कि अब की बार अगर ये 43,000 को ब्रेक करे तो ये वन वे में चला जाए। कहाँ तक चला जाए, 42,500 तक, यानी ये टारगेट आपको चाहिए। तो आप सौ सौ रुपये का स्टॉप लॉस देते रहो, जब भी आपको टारगेट मिलेगा बड़ा मिल जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आप इस पर फोकस कर सकते हो, आप छोटा स्टॉप लॉस भी लगा के काम कर सकते हो, बड़ा भी लगा के काम कर सकते हो, बट आपको स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के काम करना है, ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। और अगर ये 42,800 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप अपने स्टॉप लॉस को नीचे की साइड ट्रेल कर सकते हो, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात हो गई, निफ्टी की बात हो गई, ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। ओवर द नाइट जब जाहिर सी बात है यूएस फेड के जो स्पीच के बाद मार्केट जो शॉर्टअप हुआ है, अब जाहिर सी बात है यहाँ पे फॉलो अप बाइंग होनी चाहिए। अगर मार्केट रियल में शॉर्टअप हुआ है, सिर्फ शॉर्ट कवरिंग की वजह से ऊपर गया है तो दोबारा से मार्केट नीचे आ सकता है। यूरोपियन मार्केट में आज के दिन में कोई ज़्यादा उछाल नहीं देखने को मिल रहा है। आप देख रहे हो ऑलमोस्ट इसने कल का जो गेन था उसको हाफ तो डाइल्यूट ही कर चुका है, देख रहे हो आप, कल ये भागा, ठीक है, और ऑलमोस्ट जहाँ से भागा था वहीं पे आ गया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट रेडी हो रहा है प्रॉफिट बुकिंग या स्लाइड नेगेटिविटी के लिए, क्योंकि अब ग्लोबल मार्केट में अगर यूएस मार्केट का छोड़ दिया जाए, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा करेक्टेड है। नैस्डैक आपका ऑलमोस्ट अभी भी 22-23% डाउन चल रहा है अपने टॉप से, ठीक है, तो उसमें 4-5% का उछाल आ जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डाउ ऑलरेडी आपका नीचे से रिकवर हो गया है करीब 18% का, और हम ऑलमोस्ट 23-24% ऊपर हैं अपने 15,200 के लो से।
तो कहीं ना कहीं अब मार्केट ऊपर थक रहा है, अंडरस्टैंड हो, हो रही है कि धीरे धीरे जो मार्केट है इवेंट की तरफ जा रहा है, तो थोड़े से ग्लोबल मार्केट में भी आपको थोड़ी सी सेलिंग या प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो खासकर वो इंडिकेशन आपको यूरोपियन मार्केट से आता हुआ दिखाई दे सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। मैं ये नहीं बोल रहा कि ये गिर जाएगा, बट थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, इस पर आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अब वो कितना प्रॉफिट बुकिंग आएगी ये सोचने वाली बात है, बट फ़िलहाल ऐसा लग रहा है कि सारे मार्केट थक थोड़े से ऊपर ना थक गए हैं चल के, तो अब उनके अंदर बाइंग नहीं आ रही है, क्योंकि आप देख रहे हो यूरोपियन मार्केट में डैक्स आपका कितने दिन, अगर आप ये देखो, ये आपकी जो डेट थी अराउंड 10 तारीख की थी, 10 तारीख से लेके अभी तक इसने ऑलमोस्ट सिर्फ 400 पॉइंट का मूवमेंट दिखाया है, वो भी कल का मूवमेंट इंक्लूड करने के बाद, यानी हायर साइड पे ये कंसोलिडेशन कर रहे हैं। अब इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हमें चाहिए। दूसरी चीज़ है, अगर आप थोड़ा वन ईयर के चार्ट पर फोकस करोगे तो ये एक रेजिस्टेंस एरिया भी है, ये देख रहे हो, ये एक रेजिस्टेंस एरिया भी है। तो यहाँ से क्या है ये कि थोड़ा सा यहाँ तेरह हज़ार पाँच सौ, तेरह हज़ार तक करेक्शन आ सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ब्रेकआउट के लिए इसको समझ के चलिए आप 14,800 के ऊपर क्लोज देगा जाके, तब ये एक ब्रेकआउट के जोन में जाएगा। फिर आपको ऊपर 15,500 तक यूरोपियन मार्केट या डैक्स जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सेम चीज़ नैस्डैक है, नैस्डैक भी आपका बार बार ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, अगर इसमें आज के दिन सेलिंग आ गई तो थोड़ा सा ये देखो, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस एरिया है जहाँ से ये फिसल रहा है, ये देख रहे हो, ये एक रेजिस्टेंस एरिया है। लास्ट टाइम भी ये यहीं से रिवर्स हो गया था, फिर ये नीचे जा रहा था, कल न्यूज़ आई ऊपर चला गया। तो अगर इसमें दोबारा से यहाँ से सेलिंग आ गई तो फिर ये दोबारा से हो सकता है नीचे की तरफ आ जाए। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। अब हालांकि ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है, ये एक दस बारह दिन का प्रोसेस होता है, बट थोड़ा सा अलर्ट रहो यहाँ पे, और इसी की वजह से हमारे मार्केट में सेलिंग आ सकती है। अदरवाइज़ हमारा मार्केट कोई इतना बुरा ख़राब दिख नहीं रहा है, बट अब हो सकता है न्यूज़ फ्लो में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग के शिकार हो सकता है, ठीक है। तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में अगर ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देखते हैं तो करंटली आपको दिखेगा 100 पॉइंट डाउ फ्यूचर और 45 पॉइंट नैस्डैक फ्यूचर नेगेटिव कामकाज कर रहे हैं। अब ये नेगेटिव रहते हैं नहीं रहते हैं ये रात में खुलने के बाद पता चलेगा, बट फिलहाल तो सिचुएशन यही दिख रही है। ओवर द नाइट जो यूएस मार्केट के अंदर उछाल आया था तीन परसेंट पाँच परसेंट का, उसका इफेक्ट किसी भी मार्केट पे नहीं देखने को मिला है, है। अगर आप कोई भी मार्केट देखोगे, अगर आप निकई को भी देखोगे तो सिर्फ खुले ऊपर है, बट उसके बाद वो सब नीचे ही आ गए हैं। कहाँ गया निकई?
ये देखो ओपनिंग हुई सबके ऊपर थी, ये मूवमेंट आया, मूवमेंट के बाद पूरा ये गेन डाइल्यूट कर चुके हैं। आप देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ से ये मूवमेंट आया, 28,450 का हाई बना और ऑलमोस्ट 28,150 के आसपास क्लोज कर रहा है, यानी जितना मूवमेंट हुआ उसका पूरा ये डाइल्यूट कर चुके हैं। तो थोड़ा सा आपको इस चीज़ पे ध्यान रखना है, इसीलिए हमारा मार्केट भी कोई ज़्यादा गैप अप नहीं खुला था, सिर्फ 60 70 80 पॉइंट 100 पॉइंट ही गैप अप खुला था निफ्टी, और बैंक निफ्टी अराउंड 300 पॉइंट गैप अप खुला। बैंक निफ्टी ने पहली कैंडल में ही अपना मूव पूरा डाइल्यूट कर दिया था और एंड ऑफ द डे तो लाल निशान तक में भी चला गया था। तो थोड़ा सा आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।